हेलो एवरीवन, मेरा नाम तौसीफ़ है और ये hotel booking website की फिफ्थ वीडियो है। प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने कॉन्टैक्ट अस पेज को बनाया था। इस वीडियो में हम रूम्स वाले पेज को डिज़ाइन करेंगे। तो यहाँ पर हम दो चीज़ों को यूज़ करेंगे। पहला है हमारा फॉन्ट फैमिली, जो कि है मेरिंडा और पॉपिंस, जिसको हम प्रीवियस वीडियो से यूज़ करते हुए आ रहे हैं। और उसके अलावा जो कस्टम कलर हम लोगों ने शुरू में चुना था उसको यहाँ पर हम यूज़ करेंगे। उसके अलावा और कोई भी नई चीज़ की रिक्वायरमेंट नहीं है हमें। इस वक्त हम जैम्प में एच टी डॉक्स फोल्डर के अंदर एच बी वेबसाइट नाम के फोल्डर में है, ठीक है। इसमें हमारे प्रोजेक्ट की प्रीवियस फाइल्स पड़ी हुई हैं सारी, और अपने प्रोजेक्ट को हमने यहाँ पे वेब ब्राउज़र पे भी ओपन करके रखा है और वी एस कोड में भी, ठीक है। तो प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने कॉन्टैक्ट अस का पेज बनाया था। एक काम करते हैं, इसको रेप्लिकेट कर लेते हैं और इस बार नाम देंगे इसको हम रूम्स का, ठीक है। और यहाँ पे जो कॉन्टैक्ट लिखा है इसको चेंज कर देते हैं रूम्स से। अब आ जाते हैं ज़रा हेडर वाली फाइल पे, और ये जो हैश की वैल्यू है इसको लिख देते हैं rooms dot P H P. अब क्या होगा कि जब हम रूम्स वाले लिंक पे क्लिक करेंगे तो हमारा रूम्स वाला पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो I think सारे पेजेस यहाँ पे कंप्लीट हो गए हैं, बस ये रूम्स वाला पेज आखिरी था, ठीक। इसके बाद यहाँ पे लिख देते हैं आर रूम्स, ठीक है। तो ये हेडिंग हो जाएगी। इस बार हमें कोई भी पैराग्राफ नहीं देना, तो यहाँ पे जो पी टैग के अंदर कोड लिखा है इसको पूरा हटा देते हैं। अब आ जाते हैं इधर वेब ब्राउज़र पे, इसको करते हैं रिफ्रेश, रूम्स पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे हेडिंग आ गई, एक अंडरलाइन है, हम रूम्स वाले पेज पे आ गए हैं। और यहाँ पे ये जो फॉर्म और मैप वगैरह दिख रहा है इस पूरे को तो हटा ही देना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये कॉलम, ये कॉलम को कर दो डिलीट, ठीक है। हमें यहाँ पे अभी कंटेनर टैग तो चाहिए ही, प्लस डिव डॉट रो भी चाहिए। अब इसका आउटपुट पहले चेक कर लेते हैं। रिफ्रेश करेंगे तो देखिए सारा कंटेंट चला गया। अब हम चाहते हैं कि लेफ्ट साइड पे हमारे पास एक फ़िल्टर करने का ऑप्शन हो और राइट साइड पे रूम्स के सारे कार्ड दिख रहे हों, ठीक है। उन कार्ड्स पे जब हम क्लिक करेंगे तो उन हर एक रूम का एक प्रॉपर पेज ओपन होगा जिसमें उसका पूरा डिस्क्रिप्शन दिखेगा हमें, ठीक है। उसको हम बाद में बनाएंगे, ठीक है। इस वीडियो के बाद समझ लीजिए बैकएंड का काम शुरू होगा, तो एडमिन पैनल और सारी चीज़ें जो एडमिन एंड पे होनी है उसका काम हम पहले करेंगे, ठीक। तो फिलहाल के लिए इस पेज की बात कर ले तो यहाँ पे पहले फ़िल्टर होगा लेफ्ट साइड पे और राइट साइड में सारे रूम के कार्ड। तो फ़िल्टर को बनाने के लिए यहाँ पर हम आ जाते हैं बूटस्ट्रैप की वेबसाइट पे, ठीक है, और गेट बूटस्ट्रैप, गेट स्टार्टेड। यहाँ पर हम सर्च करेंगे नैव बार। अब आप सोच रहे होंगे कि फ़िल्टर वाले सेक्शन का नैव बार से क्या लेना देना, ठीक है। तो हम आपको एक चीज़ बताते हैं, जैसे कि ये हमारा नैव बार है ना, इसको जब हम छोटा करते हैं तो देखिए जब ये छोटा होता है तो इस तरीके से हमें एक हैमबर्गर देखने को मिलता है और सारे जितने भी ऑप्शंस होते हैं वो इसके अंदर आ जाते हैं, ठीक है। नॉर्मली बड़े डिवाइसेस में हमारा फ़िल्टर तो सही से काम करेगा, ठीक है। अगर इतना बड़ा डिवाइस भी है तो फ़िल्टर सही से दिखेगा, लेकिन मान लीजिए डिवाइस और छोटा होगा तब क्या होगा, ठीक है। तब हमारा जो कार्ड है उसको भी कंजेस्ट करना पड़ेगा हमें, और जो हमारा फ़िल्टर है उसको भी हमें एक प्रॉपर, अ, कह सकते हो आप डिज़ाइन देना पड़ेगा, ठीक है। तो उस चीज़ के लिए यहाँ पर हम नैव बार यूज़ करेंगे, जिसे यहाँ पर हम एक सेक्शन दे सके और नैव बार का एक टॉगल बटन हो, ठीक है, जो उन फिल्टर्स के सारे ऑप्शंस को ओपन करके देगा। तो एक काम करते हैं, इसको पहले जैसा कर लेते हैं। अब इधर आ जाते हैं, तो तो इसको नहीं, इसको नहीं, कुछ छोटा सा नैव बार नहीं है क्या? ये मुझे ठीक दिख रहा है। एक चीज़ का ध्यान दीजिएगा कि वो कोड उठाइएगा जिसमें नैव बार का जो टॉगलर है वो भी आपको मिल रहा हो, ठीक है। तो इस कोड को चलिए कर लेते हैं कॉपी, इधर आ जाते हैं, इसको हम करेंगे पेस्ट, ठीक है। तो पेस्ट करने से पहले हम एक कॉलम बना लेते हैं। हमने कहा div dot col L G dash three, तो लार्ज डिवाइसेस में तीन कॉलम की विड्थ ऑक्यूपाई करेगा ये डिव। इसके अंदर हमने नैव टैग का कोड रखा है। इसका अलाइनमेंट ठीक करेंगे पहले हम, इसको ठीक कर लेते हैं, ठीक कर लेते हैं। अब इस नैव टैग को भी ठीक कर लें, हम्म, ठीक है। तो ऐसे देख लो आप कि कुछ इस तरीके से हमारा कोड अभी के लिए दिख रहा है, ठीक है। एक डिव है जो कि लार्ज डिवाइसेस में थ्री कॉलम की स्पेस ऑक्यूपाई कर रही है, उसके अलावा उसके अंदर नैव बार रखा हुआ है। अब इसका आउटपुट पहले चेक कर लें, तो देखिए कुछ इस तरीके से इसका आउटपुट देखने को मिल रहा है। इधर से वापस आ जाते हैं, इसका जो बीजी लाइट है इसको ज़रा कर देते हैं बीजी वाइट, जिससे थोड़ा फ़र्क समझ में आए। और इधर लिख देते हैं राउंडेड और यहाँ पे दे देंगे शेडो। सेव करेंगे, रिफ्रेश करेंगे, देखिए ये असल में ओवरफ्लो कर रहा है, ठीक है। असल में तीन कॉलम की विड्थ इतनी ही है, लेकिन ये क्या कर रहा है, ओवरफ्लो कर रहा। आपको एक चीज़ दिखाते हैं, मान लीजिए यहाँ पे इसको हटा दें हम, ठीक है। ये जो क्लास थी हमारी नैव बार एक्सपैंड एल जी, इसको अगर हम हटा देंगे तो रिफ्रेश करने पे देखिए कुछ इस तरीके से हमें दिखेगा, ठीक है। अब देखिए, तो ऐसा कुछ हम तब चाहते हैं दिखे जब हम आर रूम्स वाले पेज को टैब में ओपन करें या मान लीजिए हम मोबाइल डिवाइस में ओपन करें, ठीक है। तो यहाँ पे नैव बार की जगह फिल्टर लिखा हो और यहाँ पे सारे हमारे फिल्टर्स शो हो रहे हों, ठीक है, और इधर हमारे कार्ड्स। तो ये क्लास वापस लगा देते हैं नैव बार एक्सपैंड एल जी, यानी कि नैव बार को एक्सपैंड कर देना लार्ज डिवाइसेस में, ठीक है। तो इधर आके रिफ्रेश करेंगे तो ये पहले जैसा हो गया, ठीक। अब इसके बाद कंटेनर फ्लूइड के बाद हम लिखेंगे फ्लेक्स एल जी कॉलम, यानी कि लार्ज डिवाइसेस में ये जो हिस्सा भी एक रो में आ रहा है उसके बजाय ये कॉलम में आए। देखिए जैसे ही रिफ्रेश करेंगे तो एक के नीचे एक सारी चीज़ें आ गई, ठीक है। इतना हो गया। इसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे अलाइन आइटम्स स्ट्रेच, सेव करेंगे, इधर आके रिफ्रेश करेंगे तो अभी तक जो अलाइन आइटम सेंटर था अब वो स्ट्रेच हो गया है, ठीक, इतना हो गया। अब इसके बाद यहाँ पे ये जो यूएल टैग है पूरा, ये जो नैव बार नैव लिखा है ना, ये पूरा यूएल टैग हमें इसे हटा देना है, हमें इसकी ज़रूरत ही नहीं है अभी के लिए, तो इसको डिलीट कर दीजिए सिंपली। इधर आ जाते हैं, रिफ्रेश करते हैं तो फिलहाल के लिए ये कुछ ऐसा दिख रहा, ठीक है। अभी के लिए हमारे पास एक एंकर है जिसके अंदर यहाँ पे देखिए जिसके नीचे बटन दिया हुआ है, ये हमारा नैव टॉगलर बटन है। यहाँ पे ये जो आईडी दी हुई है इसको भी अभी हमें चेंज करना है, तो उससे पहले काम करते हैं, यहाँ पे नैव बार की जगह लिख देते हैं हम फिल्टर, एस लगा देंगे, और ये जो एंकर टैग में लिखा है ना इसके बजाय इसको हम यहाँ पे कर देते हैं एच फोर टैग में, क्योंकि अब हमें कहीं नेविगेट तो करना नहीं है, बस हम चाहते हैं कि हेडिंग हो एक। और हाँ इसकी क्लास हम दे देते हैं एक मार्जिन टॉप डैश मान लीजिए टू। सेव किया, रिफ्रेश करेंगे तो देखिए देखिए कुछ इस तरीके से आउटपुट देखने को मिल रहा है हमें। अब इसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा है ना आईडी और यहाँ पे लिखा है डेटा बी एस टारगेट, यानी कि ये जो बटन है ये किस आईडी को टारगेट करेगा। तो यहाँ पे नैव बार नैव लिखा है, इसकी बजाय आप लिख दीजिए फिल्टर ड्रॉप डाउन, ठीक है। हम ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि देखिए कोड बार बार आप कॉपी पेस्ट करोगे, ऊपर भी हमने पहले देखिए यहाँ पे हेडर है हमारे पास, ठीक है, और इसकी जो आईडी है देखिए इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे दी गई है। अगर ये मैच कर जाएगी नीचे वाले से तो दिक्कत हो सकती है, तो इस वजह से आप आईडी चेंज कर दो। तो जैसे यहाँ पे हेडर में हमने आईडी नहीं चेंज की है, लेकिन आपको अगर चेंज करना हो तो आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर लो। लेकिन जो भी आईडी यहाँ पे आप दोगे, जहाँ पे लिखा है नैव बार सपोर्टेड कंटेंट, वो सेम आपको यहाँ पे भी देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये थोड़ा सा बेसिक नॉलेज आपको रखना पड़ेगा इतना। इसको कॉपी कर लेते हैं, आईडी भी यहाँ पे दे देते हैं। और हाँ, अगर मान लीजिए आपने आईडी गलत दी होगी तो आपका जो ड्रॉप डाउन है वो काम नहीं करेगा, तो बटन पे आप क्लिक करोगे तो इस डिव के अंदर जो भी कंटेंट होगा वो शो नहीं होगा। अब इसके अंदर हमें चाहिए एक डिव जिसमें बॉर्डर क्लास हो, ठीक है, यानी कि उस डिव में एक बॉर्डर होना चाहिए। यहाँ पे बीजी लाइट दे देते हैं एक क्लास, यानी कि उसका बैकग्राउंड कलर लाइट हो। पी डैश थ्री यानी कि उसमें पैडिंग हो, राउंडेड उसका कॉर्नर कर्व हो जाए और मार्जिन बॉटम डैश थ्री, ठीक है। इसके नीचे जो भी चीज़ होगी उसमें स्पेसेस देखने को मिलेगी हमें। तो यहाँ पे पहला फिल्टर देना शुरू करते हैं, एक हेडिंग देंगे, लिख देते हैं चेक अवेलेबिलिटी। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा अगर कोई भी स्पेलिंग हमसे गलत हो तो आप अपने हिसाब से ठीक कर लेना। सी एच ई सी के चेक अवेलेबिलिटी और हेडिंग, हेडिंग में क्लास दे देते हैं मार्जिन बॉटम डैश थ्री। एक काम करते हैं, पहले इसको रिफ़्रेश करके आउटपुट चेक कर लें। तो देखिए रिफ़्रेश करने पे कुछ इस तरीके से इसका आउटपुट देखने को हमें मिल रहा है। और इधर आ जाते हैं, अब इस हेडिंग का थोड़ा सा फॉन्ट साइज़ हम चेंज करेंगे। यहाँ पे लिख देते हैं स्टाइल फॉन्ट साइज़, इसको कर देते हैं 18 पिक्सल। इधर आके रिफ़्रेश करेंगे तो देखिए फॉन्ट साइज़ थोड़ा छोटा हो गया। और अगर आप ध्यान दें तो ये जो आपका बॉर्डर है या आपकी जो डिव है वो फुल विद ऑक्यूपाई नहीं कर रही, जबकि इसको ऑक्यूपाई करना चाहिए था। उसका भी एक रीज़न है जो कि अभी हम आगे आपको बताएंगे, ठीक है। फिलहाल के लिए हमें चाहिए एक लेबल, ठीक है। तो एक काम करते हैं, लेबल यहाँ से लेने की क्या ज़रूरत है, हमने इंडेक्स वाली फ़ाइल में लगाया है एक जगह पे फॉर्म, ठीक है। ये रहा लेबल, तो इस लेबल को कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे जो डेट दिया है इसको कॉपी कर लेते हैं। इन दोनों कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। लेबल टैग में यहाँ पे स्टाइल हटा देते हैं, बस चेक इन लिखा रहेगा, इनपुट टाइप डेट तो रहेगा ही, ठीक है। इसमें अभी कोई भी वैल्यू एट्रीब्यूट हम देंगे नहीं क्योंकि अभी हमें बस डिज़ाइनिंग करनी है, ठीक है। इतना कॉपी करेंगे, इसको पेस्ट करेंगे यहाँ पे फिर से, एक हो जाएगा चेकआउट के लिए, ठीक है। अब एक काम करते हैं, इसका आउटपुट पहले चेक कर लें। तो रिफ़्रेश करने पे देखिए कुछ इस तरीके से आउटपुट देखने को मिल रहा है हमें, और इसके नीचे स्पेस नहीं आ रही अभी, है ना। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे दे देते हैं मार्जिन बॉटम डैश थ्री। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमारा ये पोर्शन दिख रहा। तो ये हमारा पहला फिल्टर है, ठीक है, जो आप यहाँ पे दोगे। तो जो भी आप चेक इन और चेकआउट डेट सेलेक्ट करोगे उसके भी यहाँ पे जो भी रूम खाली होगा वो दिखाई देगा। तो पहला फिल्टर कंप्लीट हो गया है। अब एक काम करते हैं, इसी की कॉपी बना लेते हैं, फिर से पेस्ट कर देते हैं, रिफ्रेश करेंगे तो अब देखिए ये अगल बगल में आ रहा। यहाँ पे आपको थोड़ा सा मजबूत रखना होगा अपना सी एस एस। अगर आपने सी एस एस में फ्लेक्स बॉक्स वगैरह और ग्रिड वगैरह एकदम अच्छे से मास्टर किया होगा, ठीक है, तो आपको ये सारा खेल समझ में आएगा। जैसे यहाँ पे असल में फ्लेक्स डायरेक्शन रो दिया गया है, आपको यहाँ पे फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम कर देना है। तो होगा क्या कि ये जो दो डिव हैं एक रो में आ रही है ना, ये एक कॉलम में आ जाएंगी, एक के नीचे एक। अब इधर आके रिफ्रेश करेंगे तो देखिए ये एक के नीचे एक आ गई। इसके बाद वापस आ जाते हैं इधर और यहाँ पे हम एक मार्जिन टॉप डैश टू दे देते हैं क्लास और align items stretch S T R E T C H, ठीक है। इधर आके रिफ्रेश करते हैं तो देखिए अब पहली चीज़ तो ऊपर स्पेसेस मिल गई, दूसरी चीज़ लेफ्ट और राइट में अब देखिए अच्छी खासी स्पेसेस हमारी जो है ऑक्यूपाई हो गई है, ठीक है। तो देखिए अब हमारा जो डिव है वो फुल विद ऑक्यूपाई कर रहा है, ठीक है, जितना उसे मिल रही है। बाकी ये हिस्सा आपका पैडिंग का है। यहाँ पे आ जाते हैं, चेक अवेलेबिलिटी को हटा देंगे हम। अब यहाँ पे हम देंगे फैसिलिटीज़, ठीक है, फैसिलिटीज़। इसके बाद यहाँ पर हम करेंगे क्या कि एक डिव ले लेते हैं, ठीक, और इसमें क्लास दे देते हैं मार्जिन बॉटम डैश टू। जिस तरीके से हमारे लॉगिन फॉर्म में जो डिव थी ना, जिसमें मार्जिन बॉटम टू या थ्री मिलती थी, उसके अंदर लेबल और इनपुट टैग रहता था, तो सेम काम यहाँ पे भी हमें करना है। तो एक लेबल रहेगा और इसके अंदर इनपुट टैग रहेगा, ठीक, और इनपुट टैग का जो टाइप है वो भी हमें चेंज करना है। तो पहले लेबल को चेंज कर लेते हैं, फैसिलिटी वन, फैसिलिटी वन, ठीक, और इस लेबल को इसे नीचे कर देते हैं। पहले इनपुट टैग दिखेगा और बाद में लेबल। यहाँ पे जो इनपुट टैग का टाइप है इसे कर देते हैं चेक बॉक्स। इसके बाद इसमें एक आईडी दे देते हैं। यहाँ पे मान लीजिए हमने दे दिया एफ वन, और यहाँ पे लेबल में जो क्लास है, क्लास के बाद एक फॉर दे देते हैं एफ वन। तो यहाँ पे जो फॉर में जो भी हम आईडी पास करेंगे, ठीक है, तो हम जब भी इस लेबल पे क्लिक करेंगे तो ये इनपुट टैग चेक या चेक इन या चेकआउट होगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे ओके, तो फिलहाल कुछ इस तरीके से दिख रहा है हमारा चेक बॉक्स, इसमें कुछ गड़बड़ है, ठीक है। ये form control form check input होता है इसकी क्लास, ठीक है, C H E C K check dash input. इसको सेव करते हैं, रिफ्रेश करते हैं तो देखिए अब इस तरीके से दिख रहा है हमारा फॉर्म, ठीक है। तो अब इस लेबल पे हम क्लिक करेंगे ना तो देखिए कुछ इस तरीके से हमारा चेक बॉक्स चेक इन और चेकआउट होगा, ठीक है। तो देखिए check in checkout, check in checkout. इसके बाद यहाँ पे जो मार्जिन बॉटम डैश थ्री है इसको हटा देते हैं, शेडो नन लगा रहने देंगे, और मार्जिन एंड डैश वन यानी कि इसके राइट साइड इनपुट टैग जो हमारा ये चेक बॉक्स है ना, चेक बॉक्स के राइट साइड थोड़ी सी हम स्पेसेस चाहते हैं, ठीक है। तो इतनी क्लासेस आई थिंक इनफ है। और ये क्लास का आपको ध्यान रखना होगा कि ये फॉर्म चेक इनपुट होती है क्लास, ठीक है। आप चाहो तो कोड यहाँ से आप बूटस्ट्रैप की साइट पे जाओगे और यहाँ पे चेक बॉक्स लिखोगे तो भी आपको मिल जाएगा, ठीक है, चेक बॉक्स के अंदर।
ओके, यहाँ पे नहीं है, कहाँ पे है? C H E C K check box input group, इसमें मिल जाएगा शायद, नहीं ये रहा। फॉर्म के अंदर चेक्स एंड रेडियोज़ में मिल जाएगा आपको, यह है ना, फॉर्म चेक लेबल और फॉर्म चेक इनपुट, ठीक। तो लेबल में कोई भी क्लास दे दो आपको, इतना इशू नहीं है, ठीक है। यहाँ पे फॉर्म लेबल से भी काम हो जाएगा। अगर आपको चेक लेबल देना है तो आप चाहो तो चेक लेबल दे दो। यहाँ पे लिख देते हैं C H E C K check label. अब देखते हैं तो कोई भी वैसे चेंज देखने को हमें नहीं मिल रहा है। अब एक काम करते हैं, इसी के रेप्लिका बना लेते हैं, कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट। मान लीजिए फ़िलहाल के लिए हम तीन फैसिलिटीज़ दे रहे हैं और फैसिलिटीज़ तो वैसे भी जो है यहाँ पे फेच होकर आएंगी, ठीक है। आर डबल ई, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे जो आईडी है इसको भी आपको चेंज करना पड़ेगा, एफ टू एफ थ्री, और ये जो आईडी वगैरह है इसको हम डेटाबेस से जो है फेच करा के दिखाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए टेंशन नहीं लेने का। और यहाँ पे एक मिस्टेक है, एफ टू होगा ये, हमने एफ थ्री कर दिया था। रिफ़्रेश करेंगे तो देखिए फैसिलिटी टू पे क्लिक करेंगे तो फैसिलिटी टू चेक हो रही है, वन पे वन, ठीक है। तो ये सारी फैसिलिटीज़ आपकी बैकएंड से फेच होकर आएंगी, दिखेंगी। तो चेक अवेलेबिलिटी हो गया, फैसिलिटीज़ हो गया। अब इसके बाद लास्ट बचता है हमारा गेस्ट का सेक्शन, ठीक है। तो एक काम कर लेते हैं, वो कॉपी कर लेते हैं यहाँ से फिर से और नीचे कर देंगे पेस्ट, ठीक है। इतना किया, फैसिलिटीज़ को लिख देते हैं गेस्ट, ओके ये कैपिटल में होना चाहिए था गेस्ट। अब इसके बाद ये जो डिव रखी हुई है इनको हटा दीजिए आप, इसका कोई काम नहीं है। अब यहाँ पर हम एक डिव ले लेते हैं, इस डिव के अंदर एक लेबल होगा और एक इनपुट टाइप नंबर होगा। तो एक काम करते हैं, लेबल तो ऊपर वाला ही कॉपी कर लेते हैं, चाहे इस वाले से, ये रहा ना, इसको कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे कर देते हैं पेस्ट, ठीक है। और उसके अलावा यहाँ पे एक इनपुट टाइप नंबर होगा, तो यहाँ पे इनपुट टाइप नंबर होने वाला है। एक काम करते हैं, इसको भी यहाँ से ये कॉपी कर लेते हैं और इधर लाके पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे शेडो नन, फॉर्म कंट्रोल ये सारा लगा रहने देंगे, यहाँ पे सिर्फ लिख देते हैं नंबर, ठीक। चेकआउट की जगह पे लिख देते हैं यहाँ पे एडल्ट, एस लिख देते हैं, एडल्ट्स कितने अलाउड हैं। इसके बाद एक काम करते हैं, इसको कॉपी कर लेते हैं और नीचे पेस्ट कर देंगे। यहाँ पे लिख देते हैं चिल्ड्रन, चिल्ड्रन, ठीक है। इतना करने के बाद इधर आते हैं, रिफ़्रेश करेंगे तो देखिए कुछ इस तरीके से आउटपुट देखने को हमें मिल रहा है, ठीक है। अब ये जो अडल्ट और चिल्ड्रन वाला जो सेक्शन है, हम नहीं चाहते हैं कि ये जो पोर्शन है आपका ऐसे दिखे, हम चाहते हैं कि ये दोनों एक ही लाइन में आके दिखे हमें, ठीक है। तो यहाँ पे एक डिव ले लेते हैं जिसको हम कर देंगे डी डैश फ्लेक्स, इतना किया और इन दोनों डिव को इसी में प्लेस कर देते हैं ऊपर, ठीक है। इतना करने के बाद इधर आएंगे, रिफ़्रेश करेंगे, देखिए ये दोनों एक ही रो में आ गए। अब एक काम करते हैं, जो एडल्ट्स वाली डिव है, यानी कि ये जो डिव है जिसके अंदर एडल्ट्स वाला सेक्शन लिखा हुआ है, ठीक है, इसमें हम एक क्लास दे देते हैं मार्जिन एन डैश टू या थ्री दे देते हैं।
इधर रिफ्रेश किया हमने तो देखिए कुछ इस तरीके से हमें आउटपुट देखने को मिल रहा है। ठीक है, अब इनके बीच में स्पेसेस भी आ गई। और अब इधर आ जाते हैं वापस, तो समझ लीजिए फ़िल्टर का जो सेक्शन है हमारा वो हो गया है कंप्लीट। ठीक है, बस इतने ही फ़िल्टर होने वाले हैं, चेक अवेलेबिलिटी का, फैसिलिटीज़ का और गेस्ट का। ठीक है, फीचर्स जो भी हम रूम में दे रहे हैं, जैसे यहाँ पे अगर आपको हम दिखाएं रूम में जो भी फीचर्स हैं, जैसे टू रूम्स होंगे, वन बेडरूम है, एक बालकनी है, तीन सोफ़े हैं, तो इस तरह के जो भी फीचर्स होने वाले हैं रूम के, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे नहीं दिखाएंगे। ठीक है, सिर्फ फैसिलिटीज़ के लिए यहाँ पर हमारे पास फ़िल्टर्स हैं और गेस्ट के लिए है, चेक इन चेकआउट के लिए है। अब आपको इसको रिस्पॉन्सिव करके दिखाते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर हम इसे रिस्पॉन्सिव करेंगे, देखिए कुछ इस तरीके से हमारा जो फ़िल्टर्स वाला सेक्शन है वो दिख रहा है। ठीक है, इसको थोड़ा सा बड़ा करेंगे तो देखिए अभी के लिए कुछ ऐसा दिख रहा है। और यहाँ पे मीडियम डिवाइस है, देखिए ये छोटा होना शुरू हो रहा है। ठीक है, तो I hope यहाँ तक आपको सारी चीज़ें एकदम क्लियर हो गई होंगी। ठीक है, और एक काम करते हैं, इसको वापस पहले जैसा कर लेते हैं। इधर आ जाते हैं, यहाँ पे एल जी थ्री है ना, जहाँ पे यहाँ पे लिख देते हैं col M D dash twelve. तो मीडियम डिवाइसेस में हम चाहते हैं ये ट्वेल्व कॉलम की स्पेस ऑक्यूपाई करे। अगर आप चाहते हो तो आप भी ये चीज़ कर लो, वरना जैसा अभी हमने शो किया था वैसा ही आप रहने दे सकते हो। ठीक है, तो I hope यहाँ तक आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि फ़िल्टर्स वाला जो सेक्शन है वो किस तरीके से काम करेगा। ठीक, तो यहाँ पे आपके पास ड्रॉप डाउन है पूरा पूरा, जिस पे आप क्लिक करके आप सारे फ़िल्टर्स को लगा सकते हो। उसके अलावा यहाँ पे ये जो बटन है आपका ना, यहाँ पे लिख दो शेडो नन। तो अब अगर हम यहाँ पे जो बटन दिख रहा था उस पर अगर हम क्लिक करेंगे तो जो हमारी शेडो है वो नहीं आएगी। उसके अलावा यहाँ पे आ जाते हैं, लिख देते हैं मार्जिन बॉटम डैश फोर, यानी कि ये जो फ़िल्टर वाला सेक्शन है उसके नीचे मार्जिन बॉटम आ जाएगी लार्ज डिवाइसेस में, सॉरी हर तरह के डिवाइसेस में। लेकिन जो लार्ज डिवाइसेस हैं हम चाहते हैं उनमें स्पेसेस ना आए, तो मार्जिन बॉटम लार्ज डिवाइसेस की ज़ीरो कर देते हैं। ठीक, इतना हो गया। तो I hope ये सेक्शन कंप्लीट हो गया और आपको समझ में आया होगा। अब बढ़ते हैं अगले सेक्शन की ओर, जिसमें हम एक डिव लेंगे जिसमें हम बची कुची कॉलम की स्पेसेस दे देते हैं। तो नाइन और थ्री ट्वेल्व, तो यहाँ पे div col L G nine दे दिया हमने। और मीडियम डिवाइसेस में हम चाहते हैं col M D dash twelve हो जाइए। और लेफ़्ट और राइट की जो पी एक्स फोर है, यानी कि लेफ़्ट और राइट में पैडिंग भी दे देंगे हम इस कॉलम में इस बार। अब इसके अंदर यहाँ पर हम करेंगे क्या कि हॉरिजॉन्टल कार्ड्स को रखेंगे। अगर आपको हम इधर आएँ और लिख के दिखाएं हॉरिजॉन्टल कार्ड्स, तो शायद आपको देखने को ना मिले। कार्ड्स में एक जगह पे हमने देखा था कहीं पे, ठीक है, C A R D S cards. तो सी एस एस का जो कार्ड वाला सेक्शन है, यहाँ पे अगर आप राइट साइड में सारे कंटेंट पढ़ेंगे तो देखिए यहाँ पे दिया है हॉरिजॉन्टल। तो देखिए इस तरह का हमें कार्ड दिखाना है। ठीक, तो ये जो कोड है इसी को हम कर लेते हैं यहाँ पे कॉपी।
और इसके अंदर बहुत ध्यान से आपको यहाँ पे अब सारी चीज़ों को देखना है, ठीक है, क्योंकि हो सकता है आप यहाँ पे ज़्यादा कंफ्यूज हो जाओ। इसका इंडेंट ठीक कर लेते हैं। यहाँ पे ये जो मैक्स विद लगी हुई है इसको आप हटा दीजिए, क्योंकि हम चाहते हैं ये फुल विद ऑक्यूपाई करें। उसके अलावा ये जो मार्जिन बॉटम थ्री है इसको आप चाहो तो फोर कर दो। और बॉर्डर, वैसे आगे की सी एस एस लगाने से पहले इसका आउटपुट दिखा देते हैं। तो देखिए रिफ़्रेश करने पे कुछ इस तरीके से हमारा जो कार्ड है वो दिखेगा, ठीक है। एक काम करते हैं, इसमें कुछ कंटेंट ऐड करना शुरू करते हैं। बॉर्डर कर देते हैं ज़ीरो और इसमें दे देते हैं शेडो। इतना करके इधर आते हैं, रिफ़्रेश करते हैं तो ये जो बॉर्डर था अभी आ रहा था वो गायब हो गया और शेडो देखने को मिल रही है हमें, ठीक है। इसके बाद वापस इधर आ जाएंगे। अब देखिए एक रो दी हुई है जिसमें जी ज़ीरो दिया है। जी ज़ीरो का मतलब होता है गटर ज़ीरो। इसमें हम देंगे P dash three align items centre. Save करेंगे, इधर आएंगे, रिफ़्रेश करेंगे तो इधर से स्पेसेस आपको देखने को मिलेगी अब थोड़ा सा, और ये सारा कंटेंट जो अभी तक टॉप पे था ये सेंटर पे आ गया, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे जितनी कॉलम आप मतलब यहाँ पे जितनी कॉलम चाहो बना सकते हो। फिलहाल देखिए इसमें दो कॉलम है जो फोर और एट ब्लॉक की स्पेस ऑक्यूपाई कर रही है। ध्यान दीजिएगा कि ये जो रो टैग है, रो टैग के अंदर मैक्सिमम कॉलम की जो विड्थ होगी वो ट्वेल्व होगी। अगर ट्वेल्व से ज़्यादा सम आएगा इनकी कॉलम्स का, ठीक है, जैसे यहाँ पे देखिए फोर और एट ये ट्वेल्व हुआ, ठीक है, अगर इससे ज़्यादा का सम आएगा तो एक कॉलम नीचे आ जाएगा। अगर इसको हमने नाइन कर दिया है तो अब इधर रिफ्रेश करेंगे तो देखिए ये पोर्शन नीचे आ गया, ठीक है। तो मैक्सिमम सम एक रो टैग के अंदर जो कॉलम्स का होगा वो ट्वेल्व होना चाहिए, वरना जो भी कंटेंट होगा उसके बाद का नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे दो कॉलम बना हुआ है, इसको हम पहले फाइव कर देते हैं और एक काम करते हैं इसको कॉपी कर लेते हैं, एक और बना लेते हैं। यहाँ पे दे देंगे हम फाइव और लास्ट वाले को हम कर देते हैं टू। तो फाइव फाइव और टू यानी कि ट्वेल्व। इधर आएंगे, रिफ़्रेश करेंगे तो देखिए आउटपुट कुछ इस तरीके से फ़िलहाल के लिए हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। और इसको वापस से कोलैप्स कर देते हैं। तो अब सबसे पहले वाले कॉलम को देखते हैं। सिर्फ यहाँ पे हमें असल में इमेज ही लगानी है तो इसको लिखा रहने देते हैं और यहाँ पे इमेज का हम पाथ दे देते हैं जो कि है हमारा images I M A G E S slash, यहाँ पे आ जाते हैं हम रूम्स में और इसके बाद वन डॉट जे पी जी, ठीक है। ये हमारी इमेज का पाथ हो गया। इसमें बाकी जो भी क्लासेस लगी हैं इसको लगा रहने देते हैं और ये राउंडेड स्टार्ट को सिर्फ राउंडेड कर देते हैं, ठीक है। और ऑल्ट एट्रीब्यूट हटा देते हैं, इसका कोई काम नहीं है। इधर आके रिफ़्रेश करेंगे तो देखिए कुछ इस तरीके से आउटपुट देखने को मिल रहा है। और यहाँ भी जो स्पेसेस आ रही हैं वो इस कंटेंट की वजह से आ रही हैं, ठीक है। तो अभी धीरे धीरे पूरा कंटेंट हमारा ठीक होगा। अब इसके बाद इस वाले कॉलम को ओपन कर लेते हैं, ठीक है, और इसको कोलैप्स कर देते हैं। ऐसा नहीं है कि इसका काम ख़त्म हो गया, इसमें और भी सी एस एस अभी लगानी है, ठीक है, तो उसको भी हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पे एक एच फाइव नाम की एक हेडिंग ले लेंगे, सिंपल रूम नेम। यहाँ पे सबसे पहले हम रूम का नाम दिखाएंगे।
और इधर एक क्लास दे देते हैं मार्जिन बॉटम डैश वन। इसके बाद यहाँ पर हम करेंगे क्या कि वापस आ जाएंगे इंडेक्स वाले पेज पर और carousels check availability form rooms वाला सेक्शन, ठीक है। रूम्स वाले सेक्शन में जैसे ये जो फीचर्स वाला पोर्शन है ना, इसी को सिंपली कर लो कॉपी, कॉपी कर लो, इधर ला के पेस्ट कर दो, ठीक है। इतना करने के बाद इसका इंडेंट ठीक कर लेंगे हम, इसका इंडेंट कुछ इस तरीके से हो जाएगा और इसको सिंपली कोलैप्स कर देते हैं। पहले आपको दिखाते हैं किया कि हमने एक एच फाइव, उसके बाद ये जो फीचर्स वाली डिव है उसको रख दिया है, ठीक है। और यहाँ पे जो मार्जिन बॉटम फोर है इसको थ्री कर देते हैं क्योंकि बहुत लंबा नहीं रखना हमें कार्ड। रिफ्रेश करेंगे तो देखिए कुछ इस तरीके से आउटपुट देखने को हमें मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पे ये जो मार्जिन बॉटम वन है इसको कर देते हैं मार्जिन बॉटम थ्री। रिफ्रेश करेंगे तो देखिए इतनी स्पेसेस आ गई इनके बीच में, ठीक, इतना हो गया। अब इसके बाद हमें क्या चाहिए, फीचर्स के बाद होता है फैसिलिटीज़ का सेक्शन, तो इसको कॉपी कर लीजिए यहाँ से, यहाँ पे इसके बाद पेस्ट कर दीजिए। ये जो मार्जिन बॉटम फोर है इसको कर दीजिए थ्री फ़िलहाल के लिए। और इस पूरे हिस्से को, असल में इसका इंडेंट ख़राब हो गया है तो पहले इंडेंट ठीक कर लें, इसका इंडेंट कुछ ऐसा होगा, ठीक है। ध्यान दीजिएगा इंडेंट अगर गड़बड़ हो जाएगा तो आपको कोडिंग में दिक्कत होगी, ठीक है। इतना आई होप यहाँ तक तो सारा सही है। इधर आके रिफ़्रेश करेंगे तो देखिए कुछ इस तरीके से आउटपुट देखने को मिलेगा आपको। फीचर्स आ गया, फैसिलिटीज़ आ गई, ठीक है। इसके बाद फैसिलिटीज़ के बाद अगर आपको याद हो तो एक सेक्शन बचा है हमारा जो कि है गेस्ट का, तो इस कोड को करेंगे कॉपी, इधर कर देते हैं पेस्ट और इधर स्पेसेस दे देते हैं। ये जो मार्जिन बॉटम फोर है इसको कर देते हैं थ्री, इसको कोलैप्स कर देते हैं, इधर आके रिफ़्रेश करेंगे तो देखिए कुछ इस तरीके से हमें आउटपुट देखने को मिल रहा है हमारा, ठीक है। तो फ़िलहाल के लिए ये चीज़ इतनी ही रहने वाली है। अब एक काम करते हैं, इसको भी कर देते हैं कोलैप्स, लास्ट वाले पे आ जाते हैं, इसको हटा देते हैं। अब लास्ट वाले में हमें चाहिए एक हेडिंग, ठीक है, जिसमें हम यहाँ पे ये रही पेमेंट के लिए, ठीक है। तो इसको कॉपी कर लेते हैं, ये रहा कॉस्ट, एक रूम का क्या कॉस्ट है, ठीक है। और इसके बाद दो बटन्स भी हमें चाहिए, तो यहाँ पे दो एंकर टैग्स हमारे पास थे ना, ये रहा बुक नाउ का और मोर डिटेल्स का, तो इन दोनों को रख देंगे यहाँ पे। इसके बाद पहले इसका आउटपुट देख लें, तब आप इसके आगे देखते हैं क्या करना है। देखिए रिफ़्रेश करने पे कुछ इस तरीके से इसका आउटपुट देखने को हमें मिल रहा है। इसको पहले सेंटर में अलाइन कर लेते हैं और इसके नीचे स्पेसेस दे देते हैं। तो यहाँ पे मार्जिन बॉटम डैश टू कर लेते हैं। उसके अलावा इस पूरे को कर देते हैं टेक्स्ट लाइन सेंटर, और हम चाहते हैं ये जो बटन है ये फुल विद ऑक्यूपाई करे, तो इसमें डब्लू हंड्रेड दे देते हैं क्लास। सेव करेंगे रिफ्रेश करेंगे तो देखिए कुछ इस तरीके से आपको आउटपुट देखने को मिलेगा, ठीक है। और हाँ, अगर आपको बार बार अपने PHP स्क्रिप्ट को रिफ्रेश नहीं करना है, ठीक है, तो उसका भी एक तरीका है जिसके रिगार्डिंग हमने एक वीडियो बनाई है। आप अपने लाइव सर्वर को यहाँ पे लाइव सर्वर वेब एक्सटेंशन के साथ चला सकते हैं, ठीक है, कनेक्ट करके। तो उस वीडियो का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो अगर आपको लाइव सर्वर पे तो अगर आपको लाइव सर्वर पे PHP को चलाना है तो आप ऐसा भी कर सकते हो, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अभी हम नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमें आपको आउटपुट भी दिखाना है बार बार, ठीक है। इधर आ जाते हैं, यहाँ पे जो हेडिंग है ये सेंटर में नहीं आई, ओके सॉरी, ये टेक्स्ट अलाइन सेंटर के बजाय सिर्फ टेक्स्ट सेंटर में होगा, अब ठीक है। और यहाँ पे लेफ्ट साइड पे स्पेसेस देखिए सही नहीं है, ठीक है। तो अब एक काम करते हैं, इधर आ जाते हैं, इस कॉलम में हम चाहते हैं P X dash L G dash three हो जाए, ठीक है। तो लार्ज डिवाइसेस में हम चाहते हैं ये थ्री लेवल की पैडिंग, या आप कह सकते हो जो पैडिंग का वो हमने लेवल दिया है वो थ्री है, ठीक है। तो थ्री लेवल की पैडिंग ये ऑक्यूपाई करेगा। उसके अलावा जो पी एक्स एम डी है, यानी कि जो मीडियम डिवाइसेस हैं उसमें भी थ्री लेवल की पैडिंग, और जो स्मॉल डिवाइसेस होंगे तो उसमें क्या होगा कि ये जो हॉरिजॉन्टल कार्ड आपको दिख रहा है वो वर्टिकली दिखेगा। तो लेफ्ट और राइट पैडिंग का हम क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, तो हम इसको ज़ीरो कर देते हैं वापस, ठीक है। अब यहाँ पे जो पहली वाली डिव है इसमें हम दे देंगे कुछ क्लासेस, जैसे कि margin bottom dash L G dash zero, large devices में कोई भी मार्जिन नहीं होगी, margin bottom dash M D dash zero और मार्जिन बॉटम डैश थ्री, यानी कि स्मॉल डिवाइसेस में तीन लेवल की मार्जिन होनी चाहिए बॉटम साइड पे। इधर आके इसको रिफ्रेश करेंगे और एक काम करते हैं, इस बार इसको रिस्पॉन्सिव करके चेक करते हैं। तो देखिए रिस्पॉन्सिव जो हम करेंगे तो छोटी स्क्रीन पे कुछ इस तरीके से हमें आउटपुट देखने को मिलेगा। आपका जो कार्ड है ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है, ठीक। और ये आई थिंक अभी के लिए तो ठीक ही है, और इसको अगर हम थोड़ा सा और बड़ा करेंगे तो देखिए कुछ इस तरीके से दिखेगा, ठीक है। तो आई होप यहाँ तक आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। इतना किया, ये अभी भी वर्टिकली देखा जाए तो सेंटर में नहीं है, ये टेक्स्ट थोड़ा सा ऊपर दिख रहा है। और एक काम करते हैं, ये रहा, हमें लग रहा था कि मार्जिन बॉटम गेस्ट के नीचे है, ठीक है। तो अब इसको सेव करेंगे और रिफ़्रेश करने पे देखिए कुछ इस तरीके से हमारा कार्ड दिख रहा, ठीक है। तो छोटी-छोटी मिस्टेक्स हैं वो कभी-कभी हो जाती है, ठीक है। तो आई होप यहाँ तक आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। ये हमारा हॉरिजॉन्टल कार्ड है और अगर आपको ये विड्थ कम लग रही है, ठीक है, तो आप एक चीज़ कर सकते हो कि जो इसकी पैडिंग है, ठीक है, यहाँ पे जो पी एक्स डैश इसको आप ज़ीरो कर दो, देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पे ये थोड़ा बड़ा हो जाएगा, ठीक है। ये आप पे है, आपको करने का मन हो तो करो, नहीं करने का मन है तो ऐसा ही रहने दो। P X dash L G zero कर देते हैं तो लार्ज डिवाइसेस में ये ज़ीरो कॉलम की स्पेस ऑक्यूपाई करेगा। अब एक काम करते हैं, इस रूम की रेप्लिका बना लेते हैं, ठीक है। ये जो कार्ड हमने बनाया है अभी इसको रेप्लिकेट कर लेते हैं ढेर सारे। एक बार इसको किया कॉपी, नीचे पेस्ट, फिर नीचे पेस्ट, ठीक है। फिलहाल तो ये ऐसे ही पड़ा रहेगा, बाद में इसको हम डायनेमिकली फेच करा के दिखाएंगे।
तो देखिए इस तरीके से हमारे रूम के कार्ड्स दिखेंगे आपको, ठीक है। तो जो भी रूम आपको जो है बुक करना हो आप बुक भी कर सकते हो, आपको अगर उसके बारे में और डिटेल जाननी है तो जान सकते हो। तो जो सिंगल रूम का जो पेज होगा वो हम बाद में बनाएंगे। अब जो नेक्स्ट वीडियो आएगी वो सिंपली आएगी एडमिन पैनल के लिए, ठीक है। एक बार फिर से रिस्पॉन्सिव लेआउट को रिव्यू कर लेते हैं। यहाँ पर देख लें कि कुछ छूट तो नहीं गया। देखिए लेआउट को अगर हम छोटा कर रहे हैं तो देखिए यहाँ पे ये देखिए दिक्कत दे रहा है, ठीक है। प्राइस और गेस्ट वाले सेक्शन के बीच में स्पेसेस नहीं है, तो एक काम कर लेते हैं, वापस आ जाते हैं इधर, ठीक है। जो लास्ट वाला कॉलम है जिसमें टेक्स्ट लाइन सेंटर हमने किया है, हम चाहते हैं जो मार्जिन टॉप हो उसकी लार्ज डिवाइसेस में इसको ज़ीरो रख देते हैं। मार्जिन टॉप मीडियम डिवाइस में भी हम ज़ीरो ही रखेंगे और मार्जिन टॉप डैश इसको कर देते हैं फोर, ठीक है। तो मीडियम डिवाइसेस में ज़ीरो रहेगी और टॉप यानी कि जो स्मॉल डिवाइसेस हैं उसमें टॉप हो जाएगी फोर। तो देखिए रिफ्रेश करने पे कुछ इस तरीके से हमें आउटपुट देखने को मिल रहा है और इसको लार्ज डिवाइसेस में आप अगर देखोगे देखिए ये एकदम सही है। तो यहाँ पे हमारा लेआउट कंप्लीट हो जाता है। एडमिन एंड का जो पोर्शन है उसको शुरू करने से पहले हम चाहते हैं कि आप कुछ वीडियोस को जो है एक बार चेकआउट कर लेना, ठीक है, जो आपको इस सीरीज़ में हेल्प करेगी। तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जैसे कि एडमिन पैनल को कैसे बनाया जाता है, ठीक है, उसके अलावा जो CRUD ऑपरेशन होता है PHP में वो किस तरीके से परफॉर्म किया जाता है, एजैक्स क्या होता है और उसको किस तरीके से यूज़ किया जाता है। तो इस प्रोजेक्ट को समझने में और अच्छे से बनाने में आपको ये तीन चार वीडियोस आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी और आगे जिन भी वीडियोस की रिक्वायरमेंट होगी प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग उसको हम सेपरेटली बना दिया करेंगे, ठीक है, और उसका लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे और आपको बता दिया करेंगे। और अगर आपने एंड तक वीडियो को देखा है तो कमेंट में ज़रूर लिखना कंप्लीटेड दिस वीडियो.